नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और आज देखिए मैं बात करने जा रहा हूं Manappuram Finance पे। और यहां पे आप मात्र सोलह हज़ार दो सौ रुपये लगा के आप सौ क्वांटिटी खरीद सकते हैं। और ये स्टॉक मल्टी बैगर बनेगा जो कि आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न देने वाला है। आप यहाँ पे देखिए, अगर इसकी हम स्टॉक की जो क्वालिटी है अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस स्टॉक की जो क्वालिटी है गुड क्वालिटी है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है इस स्टॉक की। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी वैल्यूएशन की तो ये अभी अट्रैक्टिव में आपको मिल रहा है, मतलब आपको ये अट्रैक्टिव लेवल पे मिल रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है, ये सस्ते दाम पे मिल रहा है आपको। और यहाँ पे अगर हम एनालिस्ट की बात करें तो आठ लोग पॉजिटिव हैं और चार लोग निगेटिव हैं, क्योंकि एक ऐसे ही रेंज पे है कि जो कि आज कई दिनों से इस रेंज पे आपको देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पे इस स्टॉक को ख़रीदारी कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं इसकी रिटर्न की प्रोफाइल दिखाऊं तो लगभग देखिए दस साल में एक सौ छब्बीस परसेंट, पाँच साल में पाँच सौ एक परसेंट, चार साल में एक सौ दस परसेंट, तीन साल में थर्टी थ्री परसेंट और दो साल की अगर बात करें तो लगभग सिक्सटी फोर परसेंट का रिटर्न है यहाँ पे। और थोड़ा सा अगर मैं नीचे आऊँ तो आपको मैं दिखाता हूँ इसका share holding pattern. Share holding pattern यहाँ पे देखिए एफ आईज के पास है, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो एफ आईज के पास है। देखिए प्लेस्ड प्रमोटर बहुत थोड़ा सा है, zero point five seven percent का। और म्यूचुअल फंड की जो स्कीमें हैं लगभग पंद्रह स्कीमों ने यहाँ पे निवेश किया है और एफ आईज यहाँ पे दबा के भरे पड़े हैं, दो सौ चौबीस एफ आईज यहाँ पे भरे हुए हैं। और यहाँ पे अगर हम जो परसेंटेज की बात कर लें लगभग thirty nine point five three percent की यहाँ पे होल्डिंग ले के रखे हुए हैं। और यहाँ पे अगर देखिए, अगर मैं बात करूँ अदर डी आईज की तो लगभग zero point seven nine percent का यहाँ पे इनके पास स्टेक है और इंश्योरेंस के पास zero point four five percent का स्टेक है। अगर मैं नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की बात करूँ तो one six point thirty two percent का इनके पास स्टेक है। और देखिए आप यहाँ पे देखिए एफ आईज भी माल बढ़ा रहे हैं और म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस, डीआई। और यहाँ पे नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर यहाँ पे माल सेल किया है, जो कि एफ आई जिसमें दबा के माल बढ़ा रहे हैं। आपको ध्यान ये देना चाहिए कि ये एफ आईज के कंट्रोल में पूरी कंपनी है और ये मल्टी बैगर बनेगी, आप इस पर नज़र रखिए। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ यही बातें। और यहाँ पे देखिए इसके पास जो प्रमोटर के पास जो प्लेस्ड प्रमोटर था वो दिसंबर 2019 में two point seven one nine percent की गिरवी रखा हुआ शेयर था। अभी देखिए उसने घटा के zero point five seven percent की यहाँ पे होल्डिंग कर दी है। और यहाँ पे देखिए लगातार एफ आई, देखिए दिसंबर 2019 में इनके पास लगभग forty four point two nine percent की होल्डिंग था और इन्होंने थोड़ा सा प्रॉफिट बुक किया और उसके बाद इन्होंने भी फिर से वापस माल लेना चालू कर दिया क्योंकि स्टॉक अभी भी बहुत नीचे है। अगर दिसंबर 2019 की बात करूं तो 4.34% का यहाँ पे होल्डिंग है। और फिर उसके बाद वहाँ से देखिए इन्होंने बहुत ही अच्छा स्टॉक में स्टेक बढ़ाया है। और फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए इनके पास जून 2020 में 8.39% की होल्डिंग थी और फिर वहाँ से थोड़ा आप देखेंगे तो इन्होंने प्रॉफिट बुक किया है। और दिसंबर 2020 में इनके पास लगभग अभी seven nine seven point one nine percent की होल्डिंग बची हुई है। और सेम वही इंश्योरेंस कंपनी वाले भी कर रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम अदर डी आईज़ की बात कर लें तो ये भी अभी दोबारा से माल खरीद रहे हैं इस स्टॉक में। और यहाँ पे अगर हम बात करें नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की तो इनके पास माल कम था और इन्होंने प्रॉफिट बुक किया, लेकिन फिर भी अभी ये माल बेच के प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। और चलिए मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे और कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए अगर ये कैंडल आप देख रहे हैं तो सेम कैंडल आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इस लेवल पे आ गई है। और लगभग इसका जो लो था एक सौ चौवन रुपये का था और सेम उसी रेंज में ये स्टॉक आ गया है। तो आपको यहाँ पे अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप यहाँ पे ले सकते हैं और जो रिटेल निवेशक हैं वो यहाँ पे धीरे धीरे माल खरीद सकते हैं। और इस स्टॉक में थोड़ा सा जैसे ही करेक्शन आता है तो वो और धीरे धीरे माल खरीदें। देखिए मैं ये बोलता हूँ कि कभी भी कोई अगर रिटेल निवेशक किसी भी स्टॉक में अगर एंट्री लेता है तो आपको एक बैग एंट्री नहीं लेना है, आप समझ गए ना, आपको एक बैग एंट्री नहीं लेना है, आपको धीरे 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 माल खरीदना है। और जितना आप धीरे धीरे माल खरीदेंगे उससे क्या होता है कि अगर आप धीरे धीरे माल खरीद रहे हैं तो उससे आपको एक बेनिफिट मिलता है कि आप हर रेंज पे आप माल खरीद रहे हो तो उसके हिसाब से आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप अगर हर लेवल पे अगर माल खरीद रहे हो तो आपको आपका जो पैसा है वो एक एक लेवल में हो जाएगा। जैसे कि आप हर लेवल लेवल पे आप ख़रीदते आ रहे हो या हर वीक पे आप ख़रीदते आ रहे हो तो उस पर क्या होगा कि आपका जो पैसा है वो एक लेवल में हो जाएगा, तो आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी अगर ज़्यादा स्टॉक करेक्शन हो गया तो। और आप यहाँ पे लंबे समय तक के लिए ख़रीद सकते हो। और थोड़ा सा अगर मैं पीछे चलूँ इस चार्ट पे तो देखिए ये एक इसी रेंज पे कई दिनों से आज ये बॉक्स ट्रेडिंग कर रहा है और बॉक्स में एक ट्रेड कर रहा है। अगर ये देखिए मैं अगर वीक वाइज चार्ट लगाऊं तो आपको ज़्यादा देख ज़्यादा पता चलेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए आज ये कई दिनों से बॉक्स में ट्रेड कर रहा है स्टॉक। यहाँ पे देखिए एक बार नीचे गया था, फिर उसके बाद यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आज कई दिनों से मतलब कई मंथ से ये एक बॉक्स में ट्रेड कर रहा है स्टॉक। अगर ये यहाँ से तेज होता है तो, तो ये यहाँ पे जो इसका जो ये हाई है एक सौ चौरानवे रुपये अस्सी पैसे, अगर ये तोड़ता है तो लगभग ये ढाई सौ से तीन सौ की रेंज में जाने की कोशिश करेगा। और ये बहुत तेज़ी से भागता है स्टॉक, और जितना तेज़ी से ये भागता है उतनी तेज़ी से ये गिरता भी है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप इस पर नज़र बना के रखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और आप इस स्टॉक को अगर देखिए, मैंने आपको बताया जो रिटेल निवेशक है वो धीरे-धीरे इस स्टॉक को हर प्राइस पे ख़रीदते जाए, और जो शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर हैं उनको जैसे ही ये इस स्टॉक में अपर ट्रेंड दिखता है आपको, तो आप अपने देखिए इस स्टॉक को तो पहले आप अपने वॉच लिस्ट में लगाइए तो आपको पता चलेगा कि ये कब अपर ट्रेंड में जाने वाला है। तो आप हमेशा चार्ट देख के, जैसे ये दो तीन कैंडल अगर हरी आपको दिखी तो आप यहाँ पे तुरंत जंप करिए, ठीक है। और इस स्टॉक में आपको बहुत ही अच्छी भारी तेज़ी अगर देखने को मिलेगी तो आपको मैंने बोला ना, अगर ये 200 का लेवल तोड़ेगा तो 250-300 ये क्रॉस करने वाला है, क्योंकि आज ये कई दिनों से एक बॉक्स में ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो आपको मैं जो मैं बता रहा हूँ वो एक बार आप ध्यान से सुनिए कि ये आज कई दिनों से ये स्टॉक बॉक्स में ट्रेडिंग कर रहा है। अगर ये यहाँ से भागा तो 250 से 300 का लेवल ये क्रॉस कर देगा।
तो जो शॉर्ट टर्म में इन्वेस्टर हैं वो इस स्टॉक पे नज़र बनाए रखें। और कभी भी अगर आप इस स्टॉक को लेते हैं तो आप हमेशा स्टॉप लॉस लगा के चलें, क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाऊँ तो यहाँ पे देखिए जब इसने लो बना रहा था 78.50 का, तो वहाँ से देखिए कि कितनी भयंकर इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली। और ये देखते ही देखते, देखिए देखते ही देखते ये लगभग 187 का हाई बना दिया। और ये इसका जो हाई था इसको ये तोड़ नहीं पाया और फिर से ये स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, लेकिन फिर भी ये स्टॉक एक बॉक्स में ट्रेड कर रहे हैं। तो इसलिए आप इस पे ध्यान दीजिए। और यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा नीचे जाएं, पीछे जाएं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये स्टॉक लगभग पहले लो बनाया था 68.95 का और सेम उसी रेंज में यहाँ पे भी लगभग ये लो बनाया था। आप, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 74 रुपये का। तो एक इसका अगर देखिए मैं मंथली चार्ट लगाऊं तो आपको एकदम सीधा सीधा पता चलेगा कैसे क्या है। तो आप यहाँ पे देखिए ये जो लेवल था सेम उसी लेवल में ये आने की कोशिश किया और फिर से ये स्टॉक कितनी भयंकर तेज़ी से ग्रोथ हुआ। और लगभग ये जब यहाँ से स्टॉक भागा यहाँ पे तो लगभग आपका दो गुने से पैसा ज़्यादा कर दिया, और यहाँ से भी भागा स्टॉक तो भी आपका पैसा दो गुने से ज़्यादा कर दिया। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि अगर ये बॉक्स में ट्रेड कर रहा है तो आप इस स्टॉक पर नज़र बना करके आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ कि ये स्टॉक एफ आईज़ के कंट्रोल में है। आप ये चीज़ देखिए, ये स्टॉक एफ आईज़ के कंट्रोल में है और एफ आईज़ के कंट्रोल में जितने भी स्टॉक हैं वो सब मल्टी बैगर बने हैं, सब के सब मल्टी बैगर बने हैं। तो ये चीज़ आपको बहुत ही ध्यान देने की चीज़ है। और ये जो Manappuram Finance है ये गोल्ड में निवेश करता है, आपको पता ही है, ये गोल्ड लोन देता है। तो आपको पूरा इस स्टॉक में एकदम सेफ्टी है, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसीलिए मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि आप इस स्टॉक में को वॉच लिस्ट में रखो और आप जो छोटे निवेशक हैं वो निवेश करिए और आप इसमें धीरे-धीरे माल उठाना और धीरे-धीरे अपनी पोजीशन बनाना चालू करिए और ज़बरदस्त तेज़ी के साथ ये स्टॉक ग्रोथ करेगा।